अस्सलाम वालेकुम, hello viewers, welcome to my YouTube channel desi vibes in pardes. हम आपके साथ ऑलमोस्ट डेली कोई ना कोई UAE की न्यू और ओल्ड प्लेस विज़िट करते हैं और उसकी वीडियो शेयर करते हैं। होप आपको हमारी वीडियोस अच्छी लग रही होंगी। तो उसी सिलसिले की एक कड़ी आज की वीडियो भी है, जिसमें हम आपके साथ एक न्यूली ओपन स्पॉट शो करवाएंगे, जो कि मुझे लगता है कि एक हिडन जेम है, जिसका नाम है Dubai creek harbour. Dubai creek harbour ये टू थाउजेंड ट्वेंटी में ओपन हुआ था। इसके अंदर आपके साथ walking ट्रैक शेयर करेंगे, बच्चों के साथ काफ़ी फ़न एक्टिविटीज़ वाले एरियाज शेयर करेंगे। तो इस वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। तो आपको बताता चलूँ कि ये सिटी के बिल्कुल अंदर है, इसलिए हमारे घर से कोई ज़्यादा नहीं, मैक्सिमम ट्वेंटी मिनट की ड्राइव पे डाउनटाउन के बिल्कुल पास में ये वाक़या है। इसके अंदर आप मेट्रो के थ्रू भी जा सकते हैं और इसके साथ टैक्सी सर्विस भी अवेलेबल है वहाँ तक। और अगर आपके पास अपनी गाड़ी है तो बहुत इजीली आप वहाँ पे कम्यूट कर सकते हैं। बच्चों के साथ इस जगह पे लाजमी जाइएगा, आप बहुत इंजॉय करेंगे। ख़ासकर बच्चों के साथ photography यहाँ पे अच्छी होती है और इसके अलावा बच्चों के खेलने के लिए काफ़ी एक्टिविटीज़ हैं, जैसा कि यहाँ पे पज़ल बिल्डिंग्स बनाई गई हैं ब्लॉक्स की मदद से, उनको बच्चे इंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पे बच्चे भाग दौड़ सकते हैं। इसके साथ साथ कुछ छोटी मोटी राइड्स बनाई गई हैं और फिर इन्होंने रबड़ वाले कुछ स्विंग्स बनाए हैं जिन पे बच्चों के गिरने का कोई ख़तरा नहीं होता और बच्चे बहुत इंजॉय करते हैं वहाँ पे। मतलब अगर आप आ जाएं यहाँ पे तो बच्चों को फ्री छोड़ सकते हैं विदाउट एनी डेंजर एक्सपेक्टेशन, तो बच्चे खुद भी खेल सकते हैं। यहाँ पे काफ़ी एक्टिविटीज़ हैं। बड़ों के लिए photography के, जैसा कि मैंने पहले बताया, बहुत पैनोरामिक व्यूज़ हैं यहाँ पे, जो एक एक जगह आपको ब्रेथ टेकिंग लग रही होती है। मेनली जो डेक बनाया गया है यहाँ से तकरीबन एक किलोमीटर आपको walking डिस्टेंस पे एक डेक मिलेगा एंट्रेंस से, तो वहाँ पे जाके आप UAE की मोस्ट लग्जरियस और मोस्ट आइकॉनिक photography वाली जगह को एक्सप्लोर कर सकते हैं उस डेक के ऊपर से, क्योंकि कुछ हाइट पे बनाया गया है, इसलिए आप इजीली वहाँ से शेख जायद रोड का रोड को विज़िट कर सकते हैं उस डेक पे खड़े होके। सेकेंडली बुर्ज खलीफा को देख सकते हैं वहाँ पे आप, और इसके साथ साथ आप वहाँ पे जाके लाइब्रेरी विज़िट कर सकते हैं, दूर से कैमरे की आंख में कैप्चर कर सकते हैं मोहम्मद बिन राशिद लाइब्रेरी को, जो कि एक किताब की मानंद है वो बिल्डिंग, उसका भी एक्सप्लोर कर सकते हैं। यहाँ से आप बोट राइड के मज़े उड़ा सकते हैं, बोट बुक कर सकते हैं और फैमिली और फ्रेंड्स के साथ आप इंजॉय कर सकते हैं। यहाँ की बोट्स में आप जो जो चीज़ ऐड ऑन करना चाहें वो आप कर सकते हैं, जैसा कि बफे, कोई डांसिंग वगैरह के लिए आपको चाहिए तो वो पर्सनल भी अवेलेबल होंगे। उसके साथ साथ आपको मैं बताता चलूँ कि ये Dubai creek harbour के अंदर काफ़ी होटल्स भी वाक़ हैं, जैसा कि यहाँ पे विदा है, उसके अलावा कुछ और भी फाइव स्टार होटल्स हैं जिनके साथ आप बुकिंग करके इस आइकॉनिक जगह को आप अच्छे से एक्सप्लोर कर सकते हैं। आप यहाँ के मज़े उड़ा सकते हैं, यहाँ पे वॉक कर सकते हैं, फैमिली के साथ फ़न एक्टिविटीज़ कर सकते हैं, यॉट और बोट्स दोनों के मज़े उड़ा सकते हैं। आइकॉनिक व्यूज़ जो हैं बिल्डिंग्स के उनका एंजॉय कर सकते हैं। और ख़ासकर इस डेक पे आप जो वीडियो में देख रहे हैं इस वक्त, ये डेक पे खड़े होके आप यहाँ से बुर्ज खलीफा और कुछ और जगह की भी फायर वर्क्स को एंजॉय कर सकते हैं। स्पेशली ऑन पब्लिक हॉलीडेज़ यहाँ पे लोगों की बहुत गैदरिंग होती है। स्पेशली लोग यहाँ पे photography के लिए आते हैं। जैसा कि मैंने पहले बताया, आपको ये ऑफ़र करेगा panoramic view of magical Dubai Creek with a stunning skyline backup. आपकी बैकअप पे स्काईलाइन ऐसे शो करेगी जैसा कि कोई मूवी का सीन हो। इसके साथ साथ आप यहाँ पे सनराइज़ का मज़े उड़ा सकते हैं और सनसेट के भी। सनराइज़ के टाइम पे आपको यहाँ पे लाइंस ऑफ बोट्स नज़र आएंगी। सेकेंडली, आप इस डेक पे खड़े होके, जो कि सेवेंटी मीटर वॉकवे है, projecting twenty six metre over the water and eleven point six five metre above it, offering unobstructed view of both Dubai Creek and downtown Dubai. Dubai downtown और Dubai creek दोनों के मज़े आप इस डेक पे खड़े होके एंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पे नाइट का व्यू भी बहुत अच्छा है। हम यूजुअली यहाँ पे नाइट टाइम जाते हैं, इसलिए कि एक तो वेदर फ्रेंडली होता है नाइट टाइम पे, यहाँ पे ज़्यादा ह्यूमिडिटी नहीं होती और ज़्यादा गर्मी नहीं होती। इसके साथ साथ नाइट के टाइम पे फैमिलीज ज़्यादा आती हैं और बच्चे दूसरे बच्चों के साथ काफ़ी इंजॉय करते हैं। ये वीडियो के अंदर आप देख सकते हैं ये मैजिकल पजल्स बनाए गए हैं। बच्चा एक बिल्डिंग में घुस जाए तो वो एंड तक जा सकता है by using its analytical skills. और इसके साथ साथ बच्चे एक्सप्लोर करते हैं, लर्न करते हैं यहाँ पे डिफरेंट मैजिक्स के साथ, डिफरेंट पजल्स के साथ कि इसमें कैसे अंदर जाना है और कैसे इसके अंदर से बाहर निकलना है। तो बच्चों की अच्छी खासी लर्निंग होती है यहाँ पे, इसलिए इस पार्क के अंदर जाना हर एक को पसंद है। बच्चे यूजुअली यहाँ पे आ, अपने फ्रेंड्स बना लेते हैं और एक दूसरे के साथ मज़े करते हैं। स्पेशली आप देखेंगे यहाँ पे वाटर फाउंटेन्स हैं, जैसा कि आप बैकग्राउंड में देख सकते हैं। बच्चे यहाँ पे भागते हैं, दौड़ते हैं। तो हम यूजुअली बच्चों के स्विमिंग सूट्स लेके आते हैं क्योंकि यहाँ पे काफ़ी फ़न होता है। ये फाउंटेन्स के अंदर से निकलती हुई लाइट्स एक अजीब सा मंजर पेश करती हैं जो कि बहुत ही स्टनिंग और आई कैचिंग होता है। यहाँ पे बच्चों के साथ साथ बड़े भी इन फाउंटेन्स को एंजॉय करते हैं। बच्चे वेट करते हैं कि कब ये फाउंटेन स्टार्ट हो और कब हम इनके अराउंड भागें। छोटी फाउंटेन्स हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता ये बड़ी होती जाती हैं, फिर छोटी हो जाती हैं, फिर बड़ी हो जाती हैं। तो ये बहुत ही अमेजिंग एक्सपीरियंस है और बच्चे यहाँ पे बहुत ज़्यादा फन करते हैं। बच्चों के काफ़ी फ्रेंड्स भी बन जाते हैं यहाँ पे, तो उनके साथ खेलते हैं, बॉल ले आते हैं तो फुटबॉल यहाँ पे खेलते हैं। देखा जाए तो ये ज़्यादा कोई क्राउडेड एरिया नहीं है, इसलिए थोड़े बच्चे होने की वजह से यहाँ पे इजीली ये लोग मैनेज कर पाते हैं। और जब ये फाउंटेन्स ऊपर जाते हैं और नीचे आते हैं तो इसके साथ ही बहुत अच्छा कैमरे का व्यू भी आता है। इन सब बताई हुई एक्टिविटीज़ के साथ साथ यहाँ की जो मेन अट्रैक्शन है बड़ों के लिए वो है पिकनिक स्पॉट। मैनेजमेंट से पूछा तो उन्होंने बताया कि यहाँ पे आप कुकिंग नहीं कर सकते, live cooking or any type of cooking, even barbecue are not allowed, but only आप घर से अपना कुक्ड फूड ला के यहाँ पे इजीली खा सकते हैं। यहाँ पे काफ़ी इन्होंने स्पॉट्स बनाई हुई हैं जहाँ पे बैठ के अपना खाने को एंजॉय कर सकते हैं और अपनी फैमिलीज़ के साथ हैप्पीनेस शेयर कर सकते हैं। मोस्टली बच्चे फाउंटेन्स में रहना पसंद करते हैं, पानी के अंदर लाइफ वैसे भी एक मज़े की होती है, तो बच्चे यूजुअली यहाँ पे आके तो सबको भूल जाते हैं। हमारे बच्चे तो जब भी जाएं इनकी मेन जो इनको अट्रैक्शन होती है वो ये वाटर फाउंटेन्स ही होते हैं। समर के अंदर वाटर फाउंटेन्स में लाइफ काफ़ी इंजॉयबल हो जाती है बच्चों की। इसके साथ साथ इन्होंने छोटे छोटे राइड्स बनाई होती हैं, छोटी छोटी अट्रैक्शन के पॉइंट्स हैं छोटे बेबीज़ के लिए, और इसके साथ साथ बड़े भी लिए भी जंपिंग स्टैंड्स बनाए होते हैं। इसके अलावा ये बच्चों के लिए काफ़ी फ़न एक्टिविटीज़ का अहतमाम किया गया है यहाँ पे। जैसा कि आप देख सकते हैं बच्चों के लिए लर्निंग की एक्टिविटीज़ हैं, बच्चे ऊपर चढ़ते हैं, क्लाइंबिंग सीखते हैं। अभी आपको हम मेन अट्रैक्शन जो यहाँ का डेक है वहाँ पे लेके चलते हैं। काफ़ी वॉक है इस डेक के पे पहुँचने के लिए, थोड़ी सी चढ़ाई है तो उसको चढ़ के आप अपनी ऊपर डेस्टिनेशन पे पहुँच जाते हैं। तो वहाँ से व्यूज़ बहुत मज़े के आते हैं। photography कर सकते हैं वहाँ पे, या कुछ भी आप बैकड्रॉप लेके आना चाहते हैं, dubai का व्यू दिखाना चाहते हैं अपनी ऑडियंस को या अपनी फैमिलीज़ के साथ, ये सारी मोमेंट्स आप शेयर कर सकते हैं। यूजुअली लोग यहाँ पे photography के लिए आते हैं। होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। हम ऐसी वीडियो बनाते हैं आप लोगों के साथ, अपनी हैप्पीनेस शेयर करते हैं ताकि आप भी वर्चुअली हमारे साथ जुड़ें और आप भी इंजॉय करें। Thanks for watching this video. Please subscribe this channel and till next video, Allah Hafiz, take care, bye bye.